कॉम्पिटेटिव एग्जाम में मैथ्स के इस क्वेश्चन में हमारे को लिखा है which is largest number in the following, 0.8, 0.8 bar, 0.08 bar या फिर 0.08 बार। हम इस क्वेश्चन का आंसर निकालने से पहले इन सभी चारों नंबर को एक्सपेंड करके लिखेंगे। पहला नंबर है 0.8, तो इसको लिखा जा सकता है 0.8 और उसके आगे जितनी मर्जी जीरो लिख दें, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। Ultimately 0.8 is equal to 0.8000। और दूसरा नंबर है 0.8 बार, तो इसको लिखा जा सकता है जिसके, जिस डिजिट के ऊपर बार लिखा है वो रिपीट कर सकता है इनफाइनाइट टाइम, बाकी नंबर एक बार ही लिखे जाएंगे। तो इसका मतलब ये हुआ 0.08 bar is equal to 0.0 फिर 8 जितनी मर्जी बारी लिख सकते हैं। तो ये लिखा जाएगा 0.08888, इनफाइनाइट टाइम तक इसको रिपीट कर सकते हैं। इसी तरह से 0.8 बार, 8 बार का मतलब है 8 को हम रिपीट कर सकते हैं जितना मर्जी चाहें, तो ये लिखा जाएगा 0.8888 इनफाइनाइट टाइम तक रिपीट कर सकते हैं। तो चौथा नंबर आएगा 0.08 बार और ये लिखा जाएगा, यहां पर डेसिमल के आगे दो डिजिट हैं और वो दोनों रिपीट करेंगे क्योंकि बार दो नंबर के ऊपर लिखा है, तो ये 0.08 फिर 08 फिर 08 फिर 08 ऐसे रिपीट करता रहेगा। अब ये चारों नंबर हमें एक्सपेंडेड फॉर्म में मिल गए। तो इसके बाद हम इसका सॉल्यूशन फाइंड आउट कर सकते हैं। डेसिमल के आगे कौन सा डिजिट जो है सबसे बड़ा है वही आंसर हमारा आएगा। तो देखिए यहां पर जो 0.8 बार है इसके आगे लिखा है 8 और पहले डिजिट में 8 लिखा है, तो ये दो, इन दोनों में से एक जो है नंबर वो बड़ा होगा। बाकी जो लास्ट के राइट साइड के दो डिजिट हैं, क्योंकि इसमें डेसिमल के बाद 0 0 लिखा है तो ये रिजेक्ट हो जाएंगे। तो इन दो में से कैसे, अब हम डेसिमल के आगे पहला डिजिट तो 8 8 है, अब हम दूसरा डिजिट चेक करेंगे जो पहले नंबर में 0 है और दूसरे नंबर में 8 है, तो जिसका दूसरा डिजिट बड़ा होगा वो नंबर बड़ा होगा। तो पहले में 0 है, ये भी रिजेक्ट हो जाएगा, तो सबसे बड़ा नंबर होगा 0.8 बार, क्योंकि यहां पर 8 8 है डेसिमल के आगे। तो ऑप्शन एक सही जवाब होगा 0.8 बार।